Hello friends, Meenakshi's kitchen and Indian culture में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम सकट चौथ पर गणेश जी को लगने वाला स्पेशल भोग तैयार करने जा रहे हैं। आज हम बनाएंगे काले तिल के मोदक। तो इसके लिए मैंने ये 50 ग्राम काले तिल ले लिए हैं, एक कप के करीब हैं ये, और इन्हें मैंने बहुत अच्छे से साफ़ कर लिया है, छान लिया है, क्योंकि इसमें बहुत सारे इम्प्योरिटीज़ होती हैं। बेहतर तो रहता है कि हम इन्हें धुल करके सुखा करके ही इनके लड्डू या फिर मोदक बनाएं। और उसके लिए मैंने देखिए जितना तिल लिया है उतना ही मैंने गुड़ लिया है, जिसे कि हमने कद्दूकस में ग्रेड कर लिया है। इससे सॉफ्ट हो जाएगा। और गार्निश करने के लिए कुछ काजू लिए हैं। मोदक बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, उसे मीडियम गरम कर लेंगे और उसमें काले तिल डाल करके इन्हें हल्का सा रोस्ट कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए। तिल को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो तिल कड़वे हो जाते हैं और उनका टेस्ट एकदम से ख़राब हो जाता है। तो देखिए हमारे तिल भुन चुके हैं। अब हम इन्हें साइड में एक प्लेट में निकाल लेंगे। आपने तरह तरह के मोदक बनाए होंगे, तो इस बार इस संकष्टी पर, पर आप काले तिल के मोदक का गणेश भगवान को भोग अवश्य लगाएं। और देखिए मैंने वापस उसी पैन में एक चम्मच देसी घी ले लिया है। घी को मेल्ट कर लेते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ग्रेड किया हुआ ये गुड़। गुड़ को आप कूट भी सकते हैं, बस मैंने इसे ग्रेड इसलिए किया है कि ये आसानी से मेल्ट हो जाएगा। बड़े-बड़े पीसेस होते हैं तो वो मुश्किल हो जाते हैं। तो इसे मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हम इसकी एक चाशनी बना लेंगे। बीच में हमें रुकना नहीं है चाशनी बनाते टाइम। अब चाशनी क्या हम टेस्ट कर लेंगे। एक कटोरी में थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर का पानी लेंगे, रूम टेम्परेचर का, उसमें दो तीन ड्रॉप डाल करके देखेंगे। अगर ये जम जाती हैं तो it means हमारी चाशनी एकदम बन करके तैयार हो गई है। तो चाशनी बनकर तैयार है। इसके बाद हम इसमें थोड़ी सी सौंठ डाल देंगे। अब आप यहाँ पर इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे भुने हुए तिल और इस मिक्सचर को हम अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ा सा ठंडा होने देंगे।
अब आप इस मिक्सचर से चाहें तो लड्डू भी बना सकते हैं। हाथ पे थोड़ा सा घी या पानी लगा लें। गर्मा गर्म मिक्सचर का ही हम इसमें लड्डू या मोदक बनाएंगे। अगर मिक्सचर ठंडा हो जाता है तो लड्डू या मोदक नहीं बन पाते हैं। देखिए मैंने एक ये लड्डू तैयार किया है, काजू लगा दिया इसके ऊपर। अब मैं इसी मिक्सचर से मोदक बनाऊंगी। ये मैंने मोदक बनाने का सांचा ले लिया है, इसमें थोड़ा सा घी लगा लिया है और गर्मा गर्म इस मिक्सचर को मैं इस सांचे में भर दूंगी। आप हाथ से भी, अगर आपके पास ये मोल्ड नहीं है तो आप हाथ से भी मोदक की शेप दे सकते हैं। काले तिल के आप लड्डू बनाइए या फिर मोदक बनाइए, ये दोनों ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और देखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं। और इसका स्पेशली गणेश भगवान को सकट चौथ पर इसका भोग लगाया जाता है। तो इसको इस तरीके से बंद कर दिया है, थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही हम इसे ओपन करेंगे। तो देखिए कितना बढ़िया एकदम शानदार चमकीला मोदक बनकर के तैयार हो गया है। तो आप इसी तरीके से और भी मोदक बना सकते हैं। इसे सुंदर दिखने के लिए मैं इस पर एक काजू लगा दूंगी, इससे इसकी सुंदरता और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो देखिए कितना खूबसूरत मोदक बनकर के तैयार हो गया है। तो आप भी इसी तरीके से काले तिल के मोदक बनाइए। और अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे अगर आज आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो।